अस्सलाम वालेकुम, welcome to Sonu Monu kitchen. आज हम बना रहे soya-palak ki bhaji और गोश्त। इसमें हम पहले तेल डालेंगे, अपने क्वांटिटी के हिसाब से तेल डाल लेना। मैं दो तीन चम्मच डाली। इसमें प्याज डालेंगे और उसको अच्छे से भून लेंगे प्याज को। फिर ये गोश्त है, उसमें नमक, अदरक लहसुन, हल्दी और मिर्ची, ये सारी चीज़ें हम गोश्त में डाल लेंगे। मैं वॉइस दे रही हूँ, मैं वॉइस रिकॉर्ड कर रही हूँ। मैं वीडियो मतलब पकाते टाइम वीडियो बनाने थोड़ा बच्चे डिस्टर्ब कर रहे थे। प्याज लाल हो गई अच्छे से, अब गोश्त डालेंगे। उसको गोश्त को अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा उसका कच्चापन चले जाना गोश्त का, जब तक हम भून लेंगे। उसके बाद पानी डाल लेंगे। पानी डाल के हम गोश्त को गलने छोड़ेंगे। ढक्कन लगा देंगे, दो तीन सीटी होने देंगे। दो तीन सीटी होने तक हम भाजी धो लेंगे। गोश्त गल गया शायद, चेक कर लेना, नहीं तो फिर से पानी डाल के सीटी लगाना पड़ता, लेकिन गोश्त यहाँ पे गल गया था। मैं चेक करिए। भाजी को अच्छे से हम धो लेंगे दो तीन पानी से, क्योंकि उसमें मिट्टी बहुत रहती भाजी में। ये मैं अच्छे से धो ली भाजी। अब भाजी को हम गोश्त में डालेंगे। थोड़ी थोड़ी करके डालना, क्योंकि एकदम नहीं आता, थोड़ा मिक्स करना फिर थोड़ा डालना, ऐसी करके हम पूरी भाजी डालेंगे। भाजी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। भाजी अच्छे से मिक्स होने के बाद अब इसमें हम आलू डालेंगे थोड़े से। आपकी मर्ज़ी, आप आलू डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते। मेरे को बच्चों को आलू पसंद है तो मैं डाली। आलू को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेके हम थोड़ा सा ढक्कन ढापेंगे। ढक्कन सीटी नहीं लग होने देंगे, सिर्फ आधा ढक्कन ढापेंगे। इधर साइड साइड में चावल भी पक रहा था, इधर सालन भी पक रहा था, दोनों भी एक साथ हो रहा था काम मेरा। चावल भी पक रहा था साइड में। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेके थोड़ा दम पे छोड़ देना है इसको। फिर अब हम सर्व करना। मैं खाना खाने निकाल रही थी तो मैं सालन निकाल दी। फिर टेस्ट कर लेना नमक मिर्ची अपने हिसाब से। मैं हमारे पास एक ही चमचा क्वांटिटी हमारी, मिर्ची नहीं खाते अपने पास ज़्यादा। एक चाय का चमचा ही मिर्ची डालती मैं, नमक चेक करके डालती हूँ। ये रेडी हो गई अपनी भाजी।